Hello friends, I am Apriti, welcome back to our channel plantss space. आज हम आपसे ड्वार्फ मधुमालती यानी Rangoon Plant शेयर करेंगे और उसको दूसरे पॉट में शिफ्ट करेंगे। तो अभी प्लांट में ग्रोथ स्टार्ट हो चुकी है। मधुमालती प्लांट सर्दियों में ग्रोथ नहीं करता है, सर्दियां डोरमेंट सीजन होते हैं इस प्लांट का, इसीलिए ये सूखा हुआ दिखाई देता है क्योंकि सभी पत्तियां झड़ जाती हैं। लेकिन जैसे ही फरवरी मार्च आता है प्लांट में न्यू ग्रोथ स्टार्ट हो जाती है। आप देख ही सकते हैं प्लांट में न्यू शूट्स आने लगी हैं। तो इस तरह से आपको प्लांट को कभी भी सूखे हुए प्लांट को हटाना नहीं है। पहले ये देखिए कि प्लांट हरा है या नहीं। उसके लिए सबसे पहले स्टेम को यानी जो तना है प्लांट का उसको हल्का सा स्क्रैच कीजिए। अगर वो ग्रीन है तो समझिए आपका प्लांट ठीक है और सीज़न आने पर न्यू ग्रोथ अपने आप ही कर लेगा। और अगर ये ब्राउन हो चुका है तो समझिए आपका प्लांट सूख चुका है, आप उसको हटा सकते हैं। वीडियो नंबर 706 में जब हम नर्सरी से प्लांट लेकर आए थे और पॉट में हमने लगाया था तब सॉइल को हटाया था रूट्स पर से, क्योंकि जिस मिट्टी में ये लगा हुआ था वो बहुत हार्ड थी तो प्लांट अच्छी ग्रोथ नहीं कर पाता। लेकिन आपको जब भी रूट्स पर से सॉइल हटानी है पहले चेक ज़रूर कर लीजिए कि सीज़न कौन सा है। रेनी सीज़न यानी बारिश के मौसम में आप रूट्स पर से सारी सॉइल हटाकर प्लांट को लगा सकते हैं, लेकिन गर्मियों में या ऐसे मौसम में जब प्लांट ग्रोथ नहीं कर रहा हो तब रूट्स पर से बहुत ज़्यादा सॉइल नहीं हटानी चाहिए, उससे आपका प्लांट मर सकता है, शॉक में जा सकता है। तो वो वीडियो आप ज़रूर चेक कीजिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। तो अभी फरवरी है तो फरवरी में हम प्लांट्स को रिपॉट कर रहे हैं, जिसको बड़ा पॉट देना है या जिसकी प्रूनिंग करनी है या जिसमें फर्टिलाइज़र ऐड करना है। तो मधुमालती भी अब ग्रोथ स्टार्ट कर चुका है, तो इसको भी अब हमें बड़ा पॉट देना है, क्योंकि फर्स्ट ईयर यानी पहले साल प्लांट को जब आप नर्सरी से लाते हैं तो एक साल के लिए आप छोटे पॉट में एट या टेन इंचेस के पॉट में उसको लगा सकते हैं। लेकिन जैसे अब ये आगे ग्रोथ करेगा तो अब हमें कम से कम इसको ट्वेल्व इंचेस का पॉट देना होगा। तो इसको हम लगभग रेनी सीजन के आसपास लेकर आए थे, शायद जून में लाए थे, तो काफ़ी समय हो चुका है। अब सोच रहे हैं इसको बड़ा पॉट दे देते हैं। तो ये ट्वेल्व इंचेस का एक पॉट है और ज़्यादातर हमारे बड़े प्लांट्स इन्हीं पॉट्स में लगे हुए हैं। पॉट का ड्रेनेज होल चेक कर लेंगे, उस पर छोटा पत्थर रख देंगे या दिए का टुकड़ा भी आप रख सकते हैं। और सॉइल मिक्सचर के लिए वही सिक्सटी परसेंट सॉइल और फोर्टी परसेंट गोबर की खाद है। आप फिफ्टी परसेंट फिफ्टी परसेंट भी ले सकते हैं। जो फ्लावरिंग प्लांट होते हैं, हैवी फीडर होते हैं, उनके लिए आप दोनों को बराबर मात्रा में भी ले सकते हैं। तो अब ये सॉइल मिक्सचर हम भर देते हैं अच्छे से। ड्रेनेज होल का बहुत अच्छे से ध्यान रखना है और वेल ड्रेन्ड सॉइल यानी कि पानी रुकना नहीं चाहिए, ऐसी मिट्टी बनानी है। तो अगर मिट्टी कठोर है तो थोड़ा सा रेत ज़रूर मिलाइए, हम हर वीडियो में आपसे कहते हैं। तो ये सॉइल आपको गीली दिखाई दे रही होगी पॉट की, ओवर मॉइस्चर नहीं है ये, क्योंकि बारिश हुई है इसी वजह से ये जो मिट्टी है ये पूरी गीली दिखाई दे रही है। तो मिट्टी अगर आप वेल ड्रेन रखेंगे यानी कि पानी होल्ड नहीं होना चाहिए तो आपके प्लांट्स अच्छी ग्रोथ भी करेंगे और फ्लावरिंग भी ज़रूर होगी। तो अगर आपके प्लांट्स फ्लावर नहीं दे रहे हैं या कलियां झड़ रही हैं, गिर रही हैं, फ्लावर्स नहीं आ रहे हैं, तो सबसे पहले मॉइस्चर पे ध्यान दीजिए। अगर ओवर मॉइस्चर होगा तो प्लांट शॉक में चला जाता है, रूट्स गलने लगती हैं, प्लांट फ्लावर्स पर ध्यान नहीं दे पाता है। इसीलिए आप पानी का सबसे ज़्यादा ध्यान रखिए।
दूसरी बात, धूप बहुत ज़रूरी है। कम से कम किसी भी फ्लावरिंग प्लांट को तीन चार घंटे की डायरेक्ट धूप उसको ज़रूर मिलनी चाहिए। ज़्यादा से ज़्यादा आप पूरे दिन की धूप में रख सकते हैं। तो ये ड्वार्फ मधुमालती है, यानी ये पौधे के रूप में चलती है और एक बेल वाली मधुमालती आती है जिस पर हम कई वीडियो शेयर कर चुके हैं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में वीडियो ज़रूर चेक कीजिए। तो दोनों वैरायटी आप ग्रो कर सकते हैं। ये कटिंग से भी ग्रो हो जाती हैं, बेबी प्लांट से भी ग्रो हो जाती हैं। तो साइड से सॉइल को हटाकर हमने इस प्लांट को बाहर निकाल लिया है। मेन रूट बॉल डिस्टर्ब नहीं किया है और साइड से हल्की हल्की सॉइल भी हटाकर इसको बाहर निकाल लिया है। और अब इस पॉट में हम रख देते हैं। लेवल ज़रूर चेक कीजिए, ज़्यादा नीचे ना जाए प्लांट सॉइल में, पॉट में, और ज़्यादा ऊपर भी ना रहे। तो दोनों ही अच्छी बातें नहीं हैं प्लांट के लिए। तो जो लेवल है वो ज़रूर चेक कीजिए। और अब सॉइल मिक्सचर को भर देते हैं, साइड से अच्छे से प्रेस कर देंगे जिससे जो प्लांट है वो एकदम से सेट हो जाएगा। मधुमालती के सीड्स बहुत कम लोगों ने देखे होंगे, तो आप वीडियो ज़रूर चेक कीजिए। तो इस पर सीड्स लगे हुए आए थे, लेकिन वो इमेच्योर सीड्स थे, क्योंकि छोटे पॉली बैग में प्लांट इतनी ग्रोथ नहीं करता है जो अच्छे सीड्स वो बना पाए। तो हमने उनको ग्रो किया था, देखा था कि ये ग्रो होंगे या नहीं, फर्स्ट टाइम ही ग्रो किया था, लेकिन वो ग्रो नहीं हुए और जहाँ तक है वो इमेच्योर सीड्स थे। तो अब आगे जब इस पर सीड्स बनेंगे तो उसकी हम अच्छे से देख रेख करेंगे और कोशिश करेंगे कि वो सही से बन पाएँ, तभी वो जर्मिनेट होंगे। पॉट तैयार हो चुका है। अब इसमें पानी भर देते हैं। बहुत ज़्यादा पानी नहीं देंगे क्योंकि सॉइल पहले ही मॉइस्ट है, नमी है सॉइल में, तो इसीलिए इतना ही पानी काफ़ी है। वीडियो कैसी लगी है ज़रूर बताइए। Thank you.